Hello dear learners, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। देखिए, आज आप लोगों के सामने है इंग्लिश CGL TIER-2 का जो एग्जाम है उसमें प्रैक्टिस क्लास उसकी 4 है। जो एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे ओरिएंटेड क्वेश्चन इसमें हम कराएंगे। ऐसा नहीं कि फालतू के क्वेश्चन को हम लेके बैठ गए हैं, उन क्वेश्चन को आप लोगों के सामने डिस्कस कर रहे हैं। नहीं, जो क्वेश्चन आएंगे वो एग्जाम के लिए सारे रिलेवेंट क्वेश्चन होंगे। ध्यान रखना, जो भी बातें हम बताते हैं उनको ध्यान से सुनना है। चलिए शुरू करने से पहले कुछ शुरू करते हैं। I am living I am living my best moments of life. I am living my best moments of life. चलिए, क्या है कि तेरा दीदार मेरी चाहत है, तेरा साथ बंदगी है। तेरा दीदार मेरी चाहत है, तेरा साथ बंदगी है। जरूरत नहीं अब किसी चीज की, अब तू ही बस जिंदगी है। इन्हीं खूबसूरत लाइनों के साथ मैं अभय आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल ASEC ENGLISH पर हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं मित्रों? आशा करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे। इंग्लिश जो हम पढ़ाते हैं आप लोगों को कॉम्पिटेटिव एग्जाम की जो इंग्लिश होगी, जिसमें ग्रामर, वोकेब का और कंप्रीहेंशन का जो भी पार्ट आता है वो चीज़ें कवर करेंगे। इंग्लिश आप लोगों की जो TIER-2 का एग्जाम होना, जिसे सीजीएल हम मेंस कहते हैं, उसकी प्रैक्टिस क्लास आपकी 4 है, जो रोज रात 8 बजे आपके अपने चैनल ASEC ENGLISH पर आती है। अंडर गाइडेंस Abhay Somvanshi. ध्यान रखना, जो बातें बोल रहे हैं उनको ध्यान से सुनना है। ये क्लासेस आपके लिए रामबाण साबित इसलिए होंगी क्योंकि आपके अगर मान लीजिए नंबर 170 प्लस आते थे, नंबर 170 प्लस अगर इंग्लिश में आते थे, तो रेगुलर अगर क्लासेस आप देखेंगे तो आप इंक्री मानिए आपके 15 प्लस नंबर इंक्री ऑटोमेटिक हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? लगभग लगभग 185। मान लीजिए अगर इतने होते थे, अगर इतने हो रहे हैं आपके, तब भी 2 4 5 नंबर का आपको बेनिफिट जरूर मिला, क्योंकि इसमें इंग्लिश के वो कॉन्सेप्ट जो बार बार एग्जाम यूज किए जाते हैं उन्हीं पर क्वेश्चन आए हैं। प्रीवियस ईयर इसमें क्वेश्चन हैं, बैंक पीओ के हमने क्वेश्चन उठाए हुए हैं, जो देखिए बैंक पीओ में कैसे क्वेश्चन आते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका CGL TIER-2 का, CGL 2000 TIER-2 का स्पेशल प्रैक्टिस सेशन है। ये आपका कैसा प्रैक्टिस सेशन है? स्पेशल प्रैक्टिस सेशन है। एक बात ध्यान रखना कि कल हम एक अनाउंसमेंट करेंगे, उसमें बताएंगे, हमने कहा था एक संडे को है। देखिए आज आप लोगों का कैलेंडर भी आ गया है, कुछ लोगों ने उसमें कमेंट भी किया है कि सर ऐसे सीजीएल के बारे में कुछ बताएं, इसमें क्या है कैसे है। कल हम उस पर बताते हैं, इस पर हम कल चर्चा करेंगे। रात 8 बजे लाइव आना कोई भी ना भूलें। कल रात 8 बजे सारे लोगों को आना है। कल इस पर हम बेहद आपकी चर्चा करेंगे, कैसे किस एग्जाम को देखना है, कैसे प्रिपरेशन करनी है, सारी चीज़ें बताएंगे कि आपके लेवल के कौन से एग्जाम है, आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप कैसे प्रिपरेशन करेंगे, सारे एग्जाम की हम चर्चा करेंगे। चलिए आज आप लोगों के हमने एग्जाम लाए हैं। देखिए क्वेश्चंस किसके हैं, ये आपके जो कि स्पेशल प्रैक्टिस सेशन में एसबीआई का जो पीओ का एग्जाम होता है, क्लर्क का होता है एक पीओ का, पीओ का एग्जाम है, वहीं से लगभग वैसे ही क्वेश्चन तुम्हारे सीजीएल मेंस में भी आते हैं, कुछ इजी भी आते हैं, कुछ टफ भी आते हैं। तो हमने आपके एसबीआई के प्रीवियस ईयर को पेपर उठाए हैं, उसमें से क्वेश्चन छाटे हैं जो इरिलेवेंट क्वेश्चन नहीं है, सारे रिलेवेंट क्वेश्चंस हैं, उनको हमने छाटे हैं, उनको आज हम डिस्कस करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखते हैं कितने बच्चे इसका जवाब देते हैं। यहाँ पर आपको correct the mistake the following sentence, इस सेंटेंस में कहाँ पर मिस्टेक है उस पार्ट में आपको मिस्टेक फाइंड करनी है। इंग्लिश के इसमें हम कॉन्सेप्ट बताएंगे और यूज बताएंगे, हिंदी की आपको इसमें बातचीत नहीं करनी। लिखा है these acts were pushed through parliament in spite of opposition but for little modification. अब देखिए यहाँ पर बच्चों मॉडिफिकेशन क्या है आपका, नाउन है। मॉडिफिकेशन क्या है, नाउन है। यहाँ पर लिटिल क्या है आपका, डिटर्मिनर है। अब सबको पता है कि लिटिल का प्रयोग जब हम कब करते हैं, जब उसके बाद में कोई अनकाउंटेबल नाउन हो। लिटिल का प्रयोग कब करते हैं बच्चों, जब उसके बाद में कोई अनकाउंटेबल नाउन हो। ठीक है, एक तो पॉइंट ये है। कोशिश करो, जनरली सबको पता है कि लिटिल के बाद में हम कैसा नाउन आता है, हमेशा अनकाउंटेबल नाउन आता है, और फ्यू के बाद में काउंटेबल नाउन आता है। लेकिन बात यहाँ पर लिखा है कि for, what for little modification, अगर यहाँ पर लिखा है कि what for, what for का मतलब क्या होता है, what for का अर्थ होता है विदाउट, what for का मतलब होता है विद आउट, विदाउट का मतलब के बिना, के बिना, ऐसे लिखोगे बिना या बिना के बिना, मतलब बट फॉर का मतलब होता है विदाउट। इसके साथ लिटिल नहीं हम किसका प्रयोग करते हैं, एनी, उसके बिना, मॉडिफिकेशन के बिना, जिसके लास्ट में आई ओ एन हो वो वर्ड क्या होता है आपका बच्चों, नाउन होता है। इसका मतलब डी, डी फॉर देव सिन्हा में आपकी एरर है, इस पार्ट में आपकी क्या थी, एरर थी। यहाँ पर what for little modification की जगह पर आपका होगा what for any modification, क्योंकि what for का मतलब होता है विदाउट, इसके साथ में लिटिल मॉडिफिकेशन नहीं, एनी मॉडिफिकेशन का प्रयोग करना पड़ेगा। आइए क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या है। बहुत ही अच्छा और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, सॉल्व करने की कोशिश करें। चलिए आप लोगों के पास फिफ्टीन सेकेंड है, फिफ्टीन मान लीजिए ट्वेंटी सेकेंड है, देखते हैं कौन करता है, देखते हैं कौन करता है। चलिए सॉल्व करने की कोशिश करें। The man who is perpetually hesitating which of two things he will do first ultimately to either, to either. अब पता है कि ईदर नीदर, एक वर्ड होता है आपका ईदर, एक वर्ड होता है नीदर। इसका मतलब होता है दो में, दो में से कोई एक, दो में से कोई एक, इसका मतलब होता है दोनों में से दोनों में से कोई नहीं। नीदर का मतलब होता है दोनों में से कोई नहीं। अब यहाँ पर बात की गई आगे कि which of two things he will do first ultimate do either. अगर ईदर करोगे दो में से कोई एक होगा कि यहाँ पर ऑप्शन में क्या आना चाहिए आपका, ईदर के बदले हम किसका प्रयोग होगा, नीदर का प्रयोग होगा, क्योंकि जो परपेक्चुअली hesitating which of two things he will do first से हमें इस बात का पता चलता है कि यहाँ पर हेजिटेटिंग मतलब क्या होता है, हेजिटेट होना। हेजिटेट मतलब हिचकिचाहट के चलते अंततः अल्टीमेट मतलब ये पता चला कि वह व्यक्ति दोनों में से कोई नहीं करेगा। मतलब है कि यहाँ पर दोनों में से किसी की बात नहीं हो रही है, इसीलिए हम ईदर का प्रयोग नहीं, किसका प्रयोग करेंगे, नीदर का प्रयोग करेंगे, क्योंकि हेजिटेटिंग, हेजिटेट मतलब होता है हिचकिचाहट होना। दोनों में से चाहे फर्स्ट हो या सेकेंड हो, किसी के बाद में क्या होगा, क्या होगा कि वह व्यक्ति दोनों में से किसी को कोई चीज नहीं करेगा, ना कोई चीज करेगा, जो भी करेंगे दोनों में से। इसका मतलब जो दोनों में से कोई नहीं करेगा तो हम किसका प्रयोग करते हैं, ईदर का नहीं नीदर का करते हैं। इसमें भी डी पार्ट में एरर है कि डी पार देप्सना इज अ रिक्वायर्ड आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। अरे तो बहुत आसान सवाल है, लिखा है कि no hill station is as beautiful as Darjeeling with it scenic beauties. Beauties क्या लिखा है यहाँ पर है, ब्यूटीज लिखा है। अब पढ़ा होगा कि आपने कि ब्यूटी एक अनकाउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम यस, यस कॉमा यस, इसके साथ में कभी भी प्लूरल वर्ब और इसके पहले ए और एन का प्रयोग नहीं करते हैं। एक चौथा पॉइंट और होता है, इनके पहले हम जो आपके नंबर डिनोटिंग एडजेक्टिव होते हैं उनका भी प्रयोग नहीं करते। जैसे आपका लिटिल हो गया, मच हो गया है, इन number denoting first second fourth one two three इनका भी प्रयोग नहीं करते हैं जब ब्यूटीज अनकाउंटेबल नाउन हो। लेकिन यहाँ पर लिखा है एज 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 के बीच में हमेशा पीडी मतलब पॉजिटिव डिग्री आती है। जब भी कभी एज और एज या सो एज आता है, ध्यान रखना दो वर्ड होते हैं आपके, एक सो पीडी और एज, दूसरा वर्ड होता है एज पीडी एज। जब भी दोनों का हम प्रयोग करेंगे किसी सेंटेंस में, जब सो पीडी एज का मतलब होता है पॉजिटिव डिग्री, पॉजिटिव डिग्री जब आएगा तो इसके साथ जो सेंटेंस कैसा होगा आपका बच्चों, निगेटिव होगा। कैसा सेंटेंस होगा, निगेटिव होगा। एज पीडी एज में सेंटेंस होगा आपका पॉजिटिव सेंटेंस जब होगा तब हम किसका प्रयोग करेंगे, तब हम किसका प्रयोग करेंगे आपका तब हम किसका प्रयोग करेंगे? पॉजिटिव डिग्री का प्रयोग करेंगे। ठीक है, मतलब पॉजिटिव सेंटेंस होगा। जब आपका पॉजिटिव सेंटेंस अगर है, जब आपका पॉजिटिव सेंटेंस है तो I H P, इसका मतलब है सेंटेंस पॉजिटिव सेंटेंस है, इसीलिए हमने क्या है। तो यहाँ पर जब कभी भी हम सेम कंपैरिजन की बात करते हैं, जब कभी भी हम सेम कंपैरिजन की बात करते हैं तो हमें किसके प्रयोग करना पड़ेगा? हमें अदर का प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे no other hill station as beautiful as, उतनी स्टेशन कोई सुंदर नहीं है जितनी दार्जिलिंग है। तो यहाँ पर किसका प्रयोग कर देंगे हम बच्चों? अदर का प्रयोग कर देंगे। अदर हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा no other hill station. A for are मिलो सजना is a required answer. अब जब हम बात करते हैं, जब हम बात करते हैं ब्यूटी में, ब्यूटी में जब हम सुंदरता देखते हैं, जैसे बोल दें Meera is a beauty, Meera is a beauty, Meera के अंदर हमने सौंदर्य नहीं सुंदरता देखा है। सुंदरता अगर हमने देखी, सौंदर्य देखा है, तो मीरा इज अ ब्यूटी हो जाएगा। अगर हम बोल दें she is well known for her beauty, तो यहाँ पर ब्यूटी एक अनकाउंटेबल हो जाता है। जब अनकाउंटेबल हो जाता है तब उसके साथ एस ई एस नहीं करेंगे। जब उसके मतलब हो जाएगा सौंदर्य से, अब जब सुंदरता से उसका लेना देना हो जाएगा तो उसके साथ हम ए एन एस I S का प्रयोग कर सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर ऐसा ना करना कि सी पार्ट में एरर लगा देना। यहाँ पर A for America is a required answer. चलिए आगे क्वेश्चन नंबर फोर हो या फिफ्थ हो, जो भी हो, फोर नंबर है, चलिए उस पर बढ़ते हैं। फोर नंबर लिखा है कि one one sorry on my request Jatin introduced me to his friend who is singer and scientist, who is singer and scientist. अगर इसमें पता करोगे तो बहुत आसान भाषा से हमने समझाया था, जिसे हम यहाँ पर अभी लिख दें। हमने लिखा है, ऐसे एग्जाम्पल एक लिख के समझा दें कि he is singer, he is singer. अब आपके माइंड में अगर तीन बातें हैं कि सिंगर क्या है, नाउन है। सिंगर क्या है आपका, नाउन है। नाउन में कैसा है, काउंटेबल है। काउंटेबल में कैसा है, सिंगुलर है। सिंगर, सिंगर कैसा नाउन है आपका, काउंटेबल है। जवाब देने की कोशिश करें, जहां पर भी बैठे हो रूम में देख भी रहे हो कि सिंगर नाउन है, यस। काउंटेबल है, बोलोगे यस। सिंगर कैसा नाउन होता है, एक काउंटेबल नाउन होता है। अब ये सिंगुलर भी है। अब जब तीनों बातें किसी भी नाउन के अंदर अगर मिल जाएं आपको, तो आपके माइंड में क्या जलेगा, बत्ती जलेगी कि जब कभी भी कोई नाउन सिंगुलर भी हो, काउंटेबल भी हो और नाउन भी है, तो वो बगैर डिटर्मिनर आर्टिकल के कभी नहीं आते हैं, कभी नहीं आते हैं। इसका मतलब है कि इसके पहले हमें आर्टिकल की आवश्यकता पड़ेगी। अब यहाँ पर ये बात आती है कि दोनों के साथ आर्टिकल लगेगा, एक के साथ आर्टिकल लगेगा। ये बात भी जतिन ने इंट्रोड्यूस कराया मेरे फ्रेंड को, जो क्या है, एक सिंगर भी और साइंटिस्ट भी। अगर हम यहाँ पर ए का प्रयोग कर देंगे तो इसका मतलब है कि जो मित्र से मिलाया है वो सिंगर भी और साइंटिस्ट भी है। अगर दोनों के साथ हमने लगा दिया, इसका मतलब सिंगर कोई दूसरा था, साइंटिस्ट कोई दूसरा है। तो हमें यहाँ पर आवश्यकता एक साथ आर्टिकल लगाने पड़ेगी, क्योंकि जिसको जतिन से जितनों इंट्रोड्यूस कराया है वो पर्सन सिंगर भी और साइंटिस्ट। इसका मतलब दी फॉर देव सिन्हा में आपकी एरर है। अब एरर आप फाइंड कर लेते हैं इजीली से। देखो कितने क्वेश्चंस आपके पीओ के क्वेश्चंस हैं जो आपके बहुत टफ लगते हैं कि बैंक का एग्जाम है बड़ा टफ है, बड़ा टफ है। नहीं, बताए हैं कि टफ कुछ नहीं होता है। टफ क्या होता है बताएगा कोई? टफ क्या होता है? जो हमें नहीं आता है वही हमारे लिए क्या है, डिफिकल्ट है। वही हमारे लिए क्या है, डिफिकल्ट है। जो हमें नहीं आ रहा डिफिकल्ट, जो हमें आ रहा इजी। चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई भी चीज हो, कुछ भी हो, अगर आपको नहीं आ रहा है, आपको मान लीजिए आपको कार चलाना नहीं आता है, आपको कार चलाना नहीं आता है, इसका मतलब कार आपके लिए अभी डिफिकल्ट है। अभी क्या है, डिफिकल्ट है। लेकिन जैसे ही आप कार चलाना सीख जाएंगे तब आपके लिए कार बहुत इजी बन जाएगी। ध्यान रखना, जब तक चीजें आपको नहीं आती हैं तब तक चीजें डिफिकल्ट रहती हैं, चीजें आने लगी चीजें क्या हो जाती हैं आपकी, इजी हो जाती हैं। चलिए आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इजी भी है। लिखा है one of the most widely spread bad habit is the use of tobacco. मतलब तंबाकू एक सबसे वाइडली स्प्रेड क्या है, बैड हैबिट। अब देखिए यहाँ पर दिख रहा होगा आपको हैबिट क्या है, नाउन है, हैबिट नाउन है, बैड आपका क्या है, एडजेक्टिव है। जब कभी भी हम बात करते हैं कि वन ऑफ द मोस्ट, मतलब बहुत सारी, वन ऑफ द मोस्ट का मतलब है बहुत सारी आदतों में से एक तंबाकू जो आदत है वो बुरी आदत है। इसका मतलब हैबिट नहीं, फिर हम एक हैबिट की बात नहीं कर रहे हैं, कितनी हैबिट्स की बात कर रहे थे, बहुत सारी हैबिट्स की बात होती है। मतलब बहुत सारी, वन ऑफ द मोस्ट, बहुत सारे में से एक, इसका मतलब है कि हैबिट में से नहीं, फिर हैबिट्स में से आपकी बहुत सारी हैबिट्स हैं। आप अच्छे काम भी करते हैं, बुरे काम भी करते हैं। बुरे कामों में अगर बात हो तो उसमें भी कोई तंबाकू खाता है, कोई सिगरेट पीता है, कोई बीड़ी पीता है, कोई बहुत सी पुड़िया ऐसे सारी चीजें करते हैं, नशे वो करते हैं। इसका मतलब यह है कि बहुत सारी आदतों में से आपकी एक बुरी आदत है तंबाकू को खाना। ध्यान रखना, क्या कहते हैं कि बैड हैबिट्स, ना कि bad habit. One of the most widely spread bad habits बोलोगे आप, बैड हैबिट नहीं बोलोगे, ध्यान रखना। अब यहाँ पर आपके बाद ये लिखा है, इसका ऑब्जेक्ट है widely spread bad habits is, यहाँ पर क्या है, वर्ब किसके अनुसार लगा है, इस वन के अनुसार लगा है। यहाँ पर एरर आर ना कर देना, यहाँ पर एरर है सी फॉर कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, इज अ रिक्वायर्ड आंसर। चलिए इसमें आंसर जैसे लगाओगे आप आगे बढ़ जाओगे। चलिए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है बहुत अच्छा क्वेश्चन। चलिए इसमें देखते हैं कौन बताता है। ये आपके जीरंड और पार्टिसिपल सुना होगा टॉपिक और इन्फिनेटिव, उनसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, लेकिन हम लोग क्या उनको छोड़ देते हैं, पढ़ते नहीं है, हमें टफ लगते हैं, पता नहीं क्यों लगते हैं, बहुत ईजी होते हैं। देखिए आपका जो पार्टिसिपल होता है उसमें क्वेश्चंस आते हैं, इसमें क्वेश्चन में जनरली ये क्वेश्चन क्या है आपका, नो एरर है। लेकिन बहुत से आप मैंगनीज पढ़ेंगे, ध्यान रखना, बहुत से आप बुक्स पढ़ेंगे, बहुत सारी बुक्स हैं जिनमें इसमें एरर दिया गया है कि यहाँ पर विंग की जगह पर हम ही का प्रयोग कर देते हैं। लिखा होगा बहुत सी जगह पर विंग की जगह हम ही का प्रयोग कर देते हैं। दिया होगा कि he being a well known psychist he was invited to deliver a lecture on laser technology. Technology. अब हमने तुमसे एक बात की थी कि यहाँ पर दो सेंटेंस होंगे, एक जगह पर कॉमा लगा होगा, एक पहला सेंटेंस होगा, इसका एक सब्जेक्ट होगा, एक दूसरा सेंटेंस होगा, उसका एक सब्जेक्ट होगा, उसका एक सब्जेक्ट होगा। विंग के पहले हमें ही नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि बहुत से किताबें हमें ये सुझाव देती हैं कि यहाँ पर he being a well known psychist का प्रयोग होना चाहिए। लेकिन इसमें ये बात ध्यान रखना है कि हम जब बोल रहे हैं आपको कि एक बात ये ध्यान रखना है कि दो सेंटेंस में अगर एक सब्जेक्ट दोनों को अलग-अलग की जानकारी है तो अलग-अलग करोगे, एक ही बात है तो एक ही साथ करोगे। चलिए हम तुम्हें इस वाला सेंटेंस एग्जाम्पल से समझाते हैं, बहुत अच्छा सेंटेंस है। चलिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, उसके जरिए तुम्हें समझाने की कोशिश करते हैं। जैसे हमने एग्जाम्पल एक लिखा है ही टुक, इसका मतलब है कि ये नो एरर इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो ही है वही इसी पार्ट का क्या है, सेंटेंस ही वेल नोन, उसी के बारे में बता रहा है, बताया जा रहा है। इसका मतलब ही के बारे में यहाँ पर चर्चा, यहाँ पर चर्चा, जब दोनों जगह एक ही है तो एक ही जगह हम सब्जेक्ट लिख के काम चला लेते हैं। अगर अलग-अलग लिखना होता है तो हम अलग-अलग लिखते हैं। जैसे हम एक सेंटेंस लिख रहे हैं he took breakfast, he took breakfast, he took breakfast, एक सेंटेंस देखिए कंप्लीट है। दूसरा सेंटेंस हम यहाँ पर और लिख रहे हैं, जैसे हमने लिख लिया है he went, he went to the office, he went to the office. देखिए दो सेंटेंस आपके पास लिखे हैं, एक लिखा he took breakfast, he took breakfast, okay नहीं लिखा, एक ही लिखा है he took breakfast, he went to office. अब देखिए इसको पार्टिसिपल के जरिए हम कैसे जोड़ेंगे, पार्टिसिपल के जरिए इनको हम कैसे जोड़ेंगे। जैसे हम जोड़ रहे हैं पार्टिसिपल में कि हैविंग, यहां पर लिख रहे हैं हम हैविंग टेकन, हैवन टेकन, अभी आप समझ जाएंगे, haven't taken breakfast, haven't taken breakfast, haven't taken breakfast, यहां पर लिखा हैवन टेकन ब्रेकफास्ट ही, अब आगे लिखा है went, he went to the office, ऊपर लिख रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखना ऑफिस। अब यहां पर लिखा है, देखिए इस सेंटेंस को हमने पार्टिसिपल के जरिए जोड़ दिया है। यहां पर लिखा है कि having taken breakfast he went to office, he went to office. इसका मतलब यह है कि किसने ब्रेकफास्ट किया, कौन ऑफिस गया, इसका मतलब ब्रेकफास्ट करने वाला भी ही है और ऑफिस जाने वाला भी है ही है। अगर हम यहाँ पर ही लिखेंगे तो ही को हमें क्या करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा। बात समझ में आई?
बात समझ में आई नहीं आई? फिर से बता रहे, दो सेंटेंस लिखने हैं आपको, फिर पार्टिसिपल उनका बनाना है, खुद समझ जाओगे। ये चीज एक नहीं दस बार करना है। दो सेंटेंस लिखो, पार्टिसिपल के जरिए जोड़ लो। पार्टिसिपल नहीं टॉपिक पढ़ा है, लेकिन आप अगर मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट पढ़ा होगा। ऐसा नहीं है आप मेंस में अगर प्री क्वालिफाई करके गए हैं तो ऐसा नहीं कि आपने कोई टॉपिक नहीं पढ़ा। ये तो आप मक्कारी कर रहे हैं कि आपने ये टॉपिक नहीं पढ़ा था, हमें नहीं आ रहा है सर। ऐसा नहीं होगा। अगर मेंस आपने दिया है, प्री दिया है, तो इसका मतलब सारे टॉपिक आपके क्लियर होंगे। क्लियर हैं? क्लियर हैं? यस। क्लियर है तो यस, नहीं क्लियर है तो नो बोलो। क्लियर है? यस। इसका मतलब है कमेंट में करके बताना क्लियर नहीं है तो हम पार्टिसिपल, जिरेंड और इन्फिनेटिव अच्छे से बता देंगे। ध्यान रखना, जिससे तुम्हारे डाउट क्लियर ना हो। मेंस में जाने के पहले ऐसा ना रहे कि एक टॉपिक हमने नहीं पढ़ा था, आपको नहीं पता है कि इस टॉपिक से कितने क्वेश्चन उठ जाएं। ध्यान रखना कि आपको ये नहीं पता है तो दो क्वेश्चन लिखिए, दो आपको सेंटेंस लिखने हैं, उनको मर्ज करिए। जैसे हमने लिखा है, यहीं पर हमने लिखा है he took breakfast, he took breakfast, he took breakfast और he went to the office. Sentence अलग अलग है, इनको मर्ज किया। Having taken breakfast he went to the office. Breakfast करने के बाद वह ऑफिस चला गया। और वापस जाने वाला कौन? ही। ब्रेकफास्ट करने वाला कौन? ही। इसका मतलब दोनों का सब्जेक्ट ही। जब दोनों का सब्जेक्ट है तो हमें हैविंग के पहले लिखने की आवश्यकता नहीं है, इसीलिए यही बात यहाँ पर थी। इसका मतलब है कि यहाँ पर नो एरर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड बताने की कोशिश करते हैं। चलिए सेकंड एक और लिखते हैं जिसमें हमें लिखने की आवश्यकता पड़ी, आप लोग खुद बताओगे। अभी देखते हैं दूसरा सेंटेंस हम एक और लेते हैं, जिसे हमने एक सेंटेंस लिख दिया है आपका, जिसे हमने लिख दिया है the sun, the sun rose, the sun rose, complete. Second और लिख दिया है the fog, the fog disappeared, disappeared, disappeared. ठीक है, बोल रहे हैं, ध्यान रखना, अभी लिखने में खूब हैबिट नहीं अच्छी है, लिख लेते हैं, इसमें थोड़ा अच्छे से नहीं अभी लिख पाते। इसका मतलब है द सन रोज, जब सूर्य उगता है, द फॉग डिसअपियर्ड, जो आपकी फॉग होती है, कोहरा, वो क्या होता है आपका, हट जाता है। द फॉग क्या होता है, वो हट जाती है, ड्यू आपकी हट जाती है, चली जाती है। इसका मतलब अगर हम इसका बनाना चाहें तो क्या करेंगे, हैविंग राइजन, इसका मतलब क्या करेंगे, having risen, having risen the fog, the fog disappeared. क्योंकि ये टॉपिक बहुत सरल है, पता नहीं क्यों टफ लगता है, नहीं जान सकते। अब देखिए हैविंग राइजन, राइजन लिखना पड़ेगा, हैविंग राइजन, क्या राइजन हुआ है, जो राइजन अगर द फॉग ही राइजन अगर हुआ है आपका, मान लीजिए अगर आप कह रहे हैं कि हमारा द फॉग ही राइजन हुआ है, तो यहाँ पर हमें सब्जेक्ट लिखने की आवश्यकता नहीं है। अब नहीं पता है कि having risen the fog disappeared, अगर द फॉग ही राइजन हुआ है, फॉग ही डिसअपियर्ड हुआ है, तो बात सही है, तो सही हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। कोई चीज जब होगा कि तब फॉग जाएगा, इसका मतलब क्या होगा था, यहाँ पर है ऊपर लिखा है द सन। यहाँ पर हमें देखिए अलग अलग सेंटेंस के लिए हमें अलग अलग सब्जेक्ट की आवश्यकता पड़ेगी। ध्यान रखना हम क्या बात बोल रहे हैं, जो बात हमने बोली है ध्यान रखना उन दोनों बातों को। जो बात बोल रहे हैं कि बार बार सुनना है कि चीज़ें हमने कैसे टेकल करनी है। दो सेंटेंस लिखो, दोनों को पार्टिसिपल के जरिए कंबाइन करने की कोशिश करो। देखिए दोनों के सब्जेक्ट कॉमन है, कॉमन है तो कोई बात ही नहीं, तो एक ही बार सब्जेक्ट लिखना है। अगर कॉमन नहीं है तो दोनों के साथ सब्जेक्ट लिखना पड़ेगा, तो दोनों के साथ सब्जेक्ट लिखना पड़ेगा। बात आती है कि यहाँ पर अगर ये लिखा है इसको हटा के हम यहाँ लिख दें, नहीं, जो चीज़ सही है उसे गलत नहीं करेंगे। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा। अगर पॉइंट समझ में आया है तो हम फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या लिखा है आपका, लिखा है the chief idea of every common type of traveller is to see as many objects of interest as possibility could. देखते हैं कौन आंसर देने की कोशिश करता है। चलिए आंसर दो, जो बच्चे हों आंसर देने की कोशिश करें। चलिए चलिए आंसर देने की कोशिश करो। कितने बच्चे हैं जो आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं? चलिए कल कमेंट पढ़े थे, संडे को हम बताएंगे। और ये कमेंट में अभय ठाकुर जी हैं, वो बोल रहे थे कि हमें सीजीएल के बारे में इंफॉर्मेशन दें। बच्चे ध्यान रखना, कल हम आएंगे रात को आठ बजे, सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन देंगे, सारी बताएंगे। कोई जैसी भी बात होगी आप लोगों के सामने आके हम उपस्थित होंगे। आप अपने जो भी डाउट हैं आज हमें इस कमेंट वीडियो के कमेंट बॉक्स में सारे डाउट अपने लिख देंगे। किसको किस चीज़ में डाउट है, जहां पर भी कोई चीज़ पूछनी है, किसी भी सब्जेक्ट के रिलेटेड है, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आज, आप लोगों को बताएंगे। कल रात आठ बजे आना ना भूलें, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए इसमें सेंटेंस में बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना। यहाँ पर कुड की जगह बच्चा क्या कर देंगे, हम कैन का प्रयोग कर देंगे। किसका प्रयोग कर देंगे? कुड की जगह हम कैन का प्रयोग कर देंगे। कैन के लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा? अब यहाँ पर लिखा है कैन का प्रयोग क्यों करते हैं, क्योंकि सेंटेंस किसमें है, प्रेजेंट में है, कहीं पर पास्ट नहीं दिख रहा। जब पास्ट नहीं दिख रहा कुड नहीं करेंगे, क्या करेंगे हम, कुड की जगह पर कैन कर देंगे, ही कैन का प्रयोग करेंगे। क्यों करेंगे? इंटरेस्ट एज पॉसिबल। अब यहाँ पर कुड लिखा था, हेल्पिंग पर एक कुड अकेले नहीं आएगा, कैन है, इसके लिए कोई सब्जेक्ट कहीं ना कहीं होगा। इसका मतलब यहाँ पर सब्जेक्ट the he the chief के अकॉर्डिंग हमें ही को लगाना पड़ेगा। Idea of every common type of traveller is to see as many objects of interest as possibly he can. इसमें D for Dev Sinha is a required answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर लिखा है Atul habit of delaying his work put his colleagues to a lot of trouble it fully it fully. Question number eight में हमें तो नहीं लग रहा है कोई एरर है। यहाँ पर कोई अतुल की पर्टिकुलर, अगर यहाँ पर अतुल होता तो एरर बन सकती थी। पोजीशन हमें दिखाया जा रहा है कि अतुल की ही हैबिट की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये क्या है आपका, नो एरर है। ये क्वेश्चन आपका क्या है, नो एरर है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन हो या टेन हो, जो भी हो, नाइन है, इसमें पढ़िए my mother has been living in America with his family for the past ten years, for the past ten year. अब देखिए यहाँ पर आप ये भी कर सकते हो फॉर द पास्ट टेन ईयर्स भी सही होता है, for the, for the last ten years भी कर सकते हैं। अगर पास्ट की जगह चाहें तो हम लास्ट टेन ईयर्स भी कर सकते हैं। जैसे पार्ट डी में अगर आप एरर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, प्रयोग होना चाहिए। ऐसे एक्सप्रेशन हमने बहुत आते हैं, अगर आपको देखने हैं तो S A, A S Hornby Oxford advance learner dictionary में देखिए, वहां पर आप इसके यूज देखिए कि फॉर द पास्ट टेन ईयर्स और फॉर द लास्ट टेन ईयर्स। इसका मतलब ये सेंटेंस नो एरर में जाएगा। देखिए यहाँ पर गलती ये सही होता है, अगर ये सही ना होता तो आपको लास्ट करने की जरूरत पड़ती है। अगर मान लीजिए लास्ट को अभी कहीं पर आ जाए फॉर द लास्ट टेन ईयर्स, तब भी ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसीलिए सेंटेंस क्या है आपका, नो एरर है। जानबूझकर गलती नहीं की जाती है, जानबूझ गलती नहीं की जाती। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर ये आपको बताना है, देखते हैं कौन बताता है कि he was hard down for money and was being harassed by his create creditor. देखिए कौन बताता है, बताने की कोशिश करो। क्रेडिटर मतलब क्या होता है कि ही वाज हार्ड, क्रेडिटर मतलब क्या होता है आपका, चलिए उससे कोई मतलब है नहीं, जानते हो कोई बात नहीं। यहाँ पर लिखा है एक word hard down, hard down और में क्या इसका प्रयोग होगा, हार्ड अप। हार्ड अप मतलब क्या होता है, हार्ड अप मतलब है पैसे का तंगी हो जाना, पैसे का अभाव हो जाना, जिसे हमने एक सेंटेंस लिखा है कि he is hard, hard up these और डेज, दीज और डेज, दीज और डेज नहीं मतलब these days, he is hard up these days. आजकल उसके पास क्या है भाई, इन दिनों पैसों के अभाव में उसके पास पैसा नहीं है। फ्रेजल वर्ब है कि हार्ड अप मतलब होता है पैसे का अभाव, इसका मतलब क्या होता है आपका, पैसे का, पैसे का अभाव, पैसे का अभाव, या मान लीजिए पैसे की तंगी, जिसे क्या कहते हैं पैसे की, आजकल लोग नहीं कहते हैं आजकल हमारे पास पैसे की क्या है, तंगी है, पैसे की तंगी होना, पैसे की तंगी, पैसे की तंगी होना, जिसे हम क्या कहते हैं, हार्ड डाउन करते हैं। यहाँ पर मनी की बात की गई है कि हार्ड डाउन आजकल एक ईडियम होता है बी हार्ड अप। बी मतलब यहाँ पर कोई भी बी वर्ड की फॉर्म आ जाए, यहाँ पर ईडियम ही होता है कि बी हार्ड डाउन नहीं होता, बी हार्ड अप होता है। इसका मतलब बी पार्ट में क्या है आपकी एरर है। बी फॉर बाहुबली जा रिक्वायर्ड आंसर। कौन से पार्ट में एरर है, देखिए कितना आसान था। कौन सा पेपर है, बैंक पीओ का पेपर है। कौन सा पेपर है, बैंक में, बैंक के पीओ का पेपर है। सबसे अच्छा कौन सा, आई का पेपर, एसबीआई का जो पीओ होता है उसका ये आया हुआ एक्चुअली में पेपर है, ऐसा नहीं ये पेपर आया हुआ पेपर है, ध्यान रखना ये पेपर आया हुआ पेपर है, ऐसे पेपर नहीं है। जो क्वेश्चंस आए हुए हैं सारे उन्हीं को हम डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि मेंस में आपके कॉन्सेप्ट के लिए देखिए आपको इसमें सेंटेंस में एक बात पता चली है कि हार्ड आप पीछे जो सेंटेंस थे उनमें क्या बातें पता चली हैं, पार्टिसिपल के बारे में बात पता चली है, और सी बहुत सी चीज़ों के बारे में आपको आपके डाउट क्लियर हुए हैं। देखिए हार्ड आपका मतलब क्या होता है, पैसे की तंगी होना, पैसे का अभाव होना, आपके पास पैसे ना होना, इसका मतलब ही होता है हार्ड आप एक ईडियम होता है। बी हार्ड आपका मतलब होता है पैसे के अभाव में रहना। बाकी आगे बढ़ते हैं, आगे तो कुछ बचा नहीं है, चलिए कुछ नहीं बचा है तो कोई नहीं है। बहुत बहुत सभी लोगों का धन्यवाद, आप लोगों ने इतना प्यार दिया उसके लिए सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आज इस वीडियो में आप लोगों के जो भी डाउट हो सारे डाउट अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। अगर पर्सनली हमें कोई डाउट अगर भेजना चाहते हैं, नहीं कमेंट करना चाहते हैं, तो आप हमें व्हाट्सएप करिए nine four one five seven zero zero eight six zero, इस पर हमें व्हाट्सएप कर देंगे। आपका किस सेक्शन में डाउट है, मैथ्स में डाउट है, इंग्लिश में, रीजनिंग में है, या और किसी भी सब्जेक्ट में डाउट है, या किसी को लेकर डाउट है, किसी चीज़ को लेकर डाउट है। मान लीजिए CGL, CHSL, MTS, स्टेनो, इन जैसे एग्जामों के लिए अगर आपके पास किसी में कोई डाउट है तो आप हमें बताइए, क्योंकि कल आठ बजे हम इसी पर चर्चा करेंगे। और आपने, आपकी एसएससी ने तो आपकी मौज कर दी, क्योंकि एसएससी ने कैलेंडर जारी किया है, उसके जरिए देखना है कौन सा एग्जाम कब लगा है, सारी चीज़ें बताएंगे, कैसे आपको स्ट्रेटजी अपनानी है, कैसे आप उसकी तैयारी करेंगे, किस तरीके से प्रिपरेशन करेंगे, कैसे चीज़ें करेंगे, कैसे जैसे आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, जैसे आप आगे आगे बढ़ सकते हैं। ध्यान रखना जो हम बात बोल रहे हैं कि कैसे कौन सी चीज़ें कब करनी है, किस तरीके से करना है, तो आप लोग सभी लोग अपने सकारात्मक कमेंट दें। सारे लोग जिसको जो भी तरीके की जानकारी चाहिए, हम कल सबके कमेंट रीड करेंगे। पूरे वीक में जिस जिस भी वीडियो पर कोई कमेंट आएंगे, हम आज रात को नाइट को सारे कमेंट रीड करेंगे और एक कॉपी पर या पेन कॉपी पर लिख लेंगे जो हमें रिलीवेंट कमेंट लगेंगे कि हाँ ये कमेंट पढ़ने वाले हैं, उनको बताने वाली चीज़ें हैं, तो उनको हम पढ़ लेंगे और उनको हम कल की क्लास में रात को आठ बजे हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, बताएंगे कि कैसे आपको क्या सब चीज़ें करनी है। बाकी आज की क्लास फिर यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल इसी उत्साह और उमंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जीसा लेते रहिए। Thank you so much, good night to all of you.